पुतिन को काजरफ की जरुरत है तो जलेंस्की को चाहिए एक नया फाइटर जेट लेकिन अब 16 को लेकर चल रही बात अब खटाई में पड़ गई है यही वज़ा है कि जलेंस्की ने एक नए लड़ा कुवमान की ताजा डिमांड रख दी है क्योंकि उन्होंने बाइडन से एक बड़ा बड़ा दोका मिलने का डर्ख है योक्रेन में धामाकों के भीच योक्रेन में जब एक के बाद एक शहरों को पुतिन की वोज रौनते हुए आगे बढ़ रही है तब जैलन्सकी को एक बहुत बड़ा शौक लगा है इसे आप 440 वोल्ट का जटका कह सकते हैं जैलन्सकी को एसास हो गया है कि उनको अमेरिका से बहुत बड़ा धोका मिलने वाला है जैलन्सकी बार-बार ये तज़वीर देख रहे हैं और फिर बाइडन से अपनी तीन मुलाकातों को बार-बार याद कर रहे है जैलन्सकी को बताया क्या है कि इस तज़वीर में अमेरिका और योकरेन का संबंध डिकूट कर दिया क्या है जिसमें एक व्यक्ति दूसरे के कंदे पर बंदूक रख कर फायर कर रहा है यानि योकरेन, अमेरिका और रूस के युद्ध में कटपुतली बन गया है उसका इस्तेमाल किया जा रहा है अब सवाल है कि ऐसा क्या हुआ है? कि जैलन्सकी को धोखा मिलने वाली बात सच होने जा रही है तो बड़ी खबर F-16 फायर जेट को लेकर है वही F-16 जिसे लेकर जैलन्सकी ने रूस को रोकने के बड़े बड़े ख़ाप देखे है योकरेन को F-16 देने पर अभी फाइनल मोहर नहीं लगी है बाइडन ने सिर्फ ट्रेनिंग देने की बात कही है इसी लिए जैलन्सकी ने ऑप्शन 2 चुनने का फैसला किया है जैलन्सकी अब अमेरिका से F-16 फायर जेट के बात चर्मनी से योरो फायर की डिमांद कर रहे है योरो फायर टाइफून को आप जैलन्सकी का प्लान भी कह सकते है ये फायर जेट F-16 से कम नहीं बलकि उससे भी आधनीक लड़ा को विमान है सैलन्सकी के नए विकल्प के पीछे दो बड़ी वज़े है अगर आज की तारीक में F-16 देने पर अमेरिका राजी भी हो जाता है तो ये फायर योकरेन तक पहुंचने में कई महीने लग सकते है और हैरान करने वाली खबर ये है कि योरोप में अमेरिका का कोई भी साथी अपने F-16 जोरोप को देने के लिए खुलम खुला राजी नहीं है इसके पीछे पुदिन का खौफ सबसे बड़ी वज़ा है ये बात पता चलने पर जैलन्सकी को बस यही तस्वीर यादा रही है क्योंकि इसी में अमेरिका को F-16 वाला ओफर डिकोड किया जा रहा है युद्ध में योकरेन एक मोहरा साबित हुआ है यही वज़े है कि जैलन्सकी की डिमांड अपडेट हो चुकी है अब योकरेन को यूरोप पाइटर टाइफून की जरूरत है यह विमांड भी F-16 से कम नहीं है यह 2100 किलोमेटर प्रती घंचे की रफटार से उड़ता है यह 1300 किलोमेटर की रेंज तक बंबारी करके लोट सकता है राफायल के साथ यह यूरोप का सबसे बहतरीन फाइटर जेट माना जाता है जो रूस के सुखोई 35 से मुखाबला कर सकता है यूरोप फाइटर से इस सुख्ट जर्बनी भी लैस है ब्रिटन भी लैस है स्पेन और इटली की वायुसे नाएं भी इस फाइटर जेट को उड़ाती है लिहाजा इन देशों के पास अमेरिका की मनजूरी का बहाना भी नहीं होगा जेलेंस की इसी लिए अब यूरोप फाइटर पर अपना दाउं खेलना चाते है सवाल है कि क्या जेलेंस की एफ 16 को लेकर उव्मीत छोड़ दे वही फाइटर जिसके लिए जेलेंस की लंबे वक्त से जद्दो जहद कर रहे है इसके लिए वो यूरोप की हर बड़ी कैपिटल का दौरा कर चुक है अमेरिका के नेथाओं से कई मुलाखात कर चुक है लेकिन उनको हासिल क्या हुआ इसे बहुत गौर से समझेगा जोड़ शुरू होने के बाद जेलेंस की और बाइडन के बीच तीन बड़ी मुलाखात को चुकी है पहली मुलाखात 21 दिसंबर 2022 जब जेलेंस की वाशंग्टन बीसी गये थे तब भी उन्होंने बाइडन से F-16 मांगे थे दूसरी मुलाखात 20 परवली 2023 जब बाइडन अचानक की उके दोरे पर आये तब भी जेलेंस की ने F-16 की रिमांड की और तीसरी मुलाखात 21 माई 2023 जब जापान में होई G-7 की बैठक में जेलेंस की को बुलाया गया और यहां बाइडन ने उनसे F-16 की बहुत मीठी-मीठी बात की लेकिन ये तीनों मुलाखात अब तक धोखा नंबर 1, धोखा नंबर 2 और धोखा नंबर 3 साबित होई है जेलेंस की को लगा कि उनकी मेहनत रंग लाई है क्योंकि G-7 में अमेरिका ने कह दिया कि उससे F-16 दिये जाने से कोई एतराज नहीं है लेकिन जब से जेलेंस की ने मौसको को अपने ड्रोन से टार्गेट किया है अमेरिका को एसास हो गया है कि F-16 का इस्तिमाल भी रूस के खिलाप होगा जेलेंस की बॉर्डर क्रोस करेंगे और फिर पुतिन का गुस्सा वाशिंटन डीसी तक भूटेगा क्योंकि जेलेंस की अपना इरादा जाहिर कर चुके है वो क्या फैसला लेंगे, क्या टार्गेट चुनेंगे तीन माई को क्रेंबलिन पर ड्रोन अटेक के बाद जेलेंस की को लेकर अमेरिका का भरूसा काफी कम हुआ है अलाकि योरप की जिद के बाद बाइडन पेखले जरूर है और उन्होंने जी सेवन की बैठक के दौरान जेलेंस की से कहा कि कसम खाओ, रूस पर अटेक नहीं करोगे जेलेंस की इस बात के लिए राजी हुए लेकिन जेलेंस की ने अगर बाइडन को धोखा दिया और वो एप 16 लेकर पोतिन की सीमा में दाखिल हो गये तो पोतिन का गुसा यानि रूस की एरस्राइक चार देशों पर 24 घंटे के अंदर की जाएगे और तब वर्ल वार की नौबत आ सकती है जो बाइडन को विलकुल मन्जूर नहीं है और वो पोतिन से डाइरेक्ट फाइट नहीं चाहते बाइडन के डर को बहुत गौर से समझने की ज़रूरत है मॉसको योकरेन के बॉर्डर से 500 किलूमितर के दारे में है और ये रेंज एफ-16 जैसे फाइटर जेट को कवर करने में ज्यादा वक्त नहीं लगेगा अगर एफ-16 मॉसको या फिर रूस के किसी और शेहर पर अटैक करता है तो पुतिन का गुस्सा नहीं बलकि ज्वारा मोखी फटेगा और फिर रूस का हमला चार देशों पर हो सकता है इसमें नॉर्वेग, तन नेधरलेंग्स और डेन्माक के साथ पोलेंड भी शामिल है पोलेंड ही वो देश है जिसके जरिये नतो सभी हत्यार योक्रेन भीज रहा है F-16 बहुत ही खास जहाज है और ये योक्रेन के अंदर जहां जहां रूस का दबदबा है वहां ओपरेट कर सकता है रूस की फॉज पर भी बम गिरा सकता है और रूस के फाइटर जेट के साथ डॉग पाइट यानि हवाई मुकाबला भी कर सकता है बाइडन ने अभी इसी बात की इजासत दी है ऐसे में पुतिन के हवाई हमलों से जेलन्सकी को कौन बचाएगा पुतिन के मिसाइल अटैक का जवाब कौन देगा पुतिन की फॉज को उनके घर में घुस कर कौन बारेगा योकरेन को बचाने से ज़्यादा जेलन्सकी रूस पर हमले के लिए बेकरा ले इसलिए जेलन्सकी को ये भी चाहिए यानि योरो फाइटर जेलन्सकी ने इसकी भी डिमांड की है फ्रांस का मिराज 2000 और ये वाला जहाज तो जेलंस्की को ज़रूर चाहिए, अमेरिका का F-60. ये वाला जहाज तो जेलंस्की डॉन्बास में रूस के चिकानों तक ही नहीं, बलकी मॉस्कों में पोतिन के हेटवाटर, यानी क्रेमलिन तक हमला करेंगे ये ताकत हासिल करने के लिए. इसलिए जेलंस्की कमिशन फाइटर जेट चुरू हो गया है, जिसे ये उरप और अमेरिका में जेलंस्की की फाइटर जेट डिपलमेसी कहा जा रहा है. जेलंस्की की यही बातें पोतिन को बसंद नहीं है, गुस्से में टूबे पोतिन का दिल जहां चा रहा है, रूस की मिसाइल वहां गिर रही है, पोतिन के इशारे पर रूस के फाइटर जेट बड़ी-बड़ी इमार्थों को मलबे के देर में तब्दील कर रहे हैं, ऐसा पक्मूत में हुआ है, ऐसा खेर सौन और ओदेसा में हुआ है, ऐसा दुनिया ने मारियो पॉल में देखा है, और अब खारकियों के साथ कैपिटल क्यू भी इसी तरह पोतिन के गुस्से का शितार बन रही है, ऐसे में सेलंस्की की सबसे बड़ी दिमांड है, अमेरिका का F 16 फाइटर जेट, जिसकी जगह वो यूरो फाइटर से भी राजी हो सकते हैं, ये उक्रेन को 40 से 50 नए फाइटर जेट की सरूरत है, ताकि वो कम से कम तीन एस्कॉर्डन के साथ रूस से ठक कर ले सके, और पुतिन के हवाई घमलों को सीधी चुनौती दे सके, लेकिन क्या ये जहाज जेलन्सकी को मिलेगा, क्योंकि ये लड़ा को विमार, अमेरिका क्या कहें कि नैटो और रूस के बीच जंग भी सीधी वजब भी बन सकता है, और ऐसा बाइडन और जुरप में उनके दोस्त कभी नहीं चाहेंगे। जेलन्सकी को पोतिन की फौद से लड़ने के लिए नई पावर दी जा रही है, कम सी कम उनको खौप तो दिखाए ही जा रहे है, लेकिन ये ऐसी फायर पावर है जो पोतिन के युद्ध को जेलन्सकी और नैटो पर बोज बना सकती है।